नमस्ते मेरे प्यारे दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ आप लोग बहुत अच्छे होंगे और हम लोग भी बहुत अच्छे हैं। तो आज मैं फिर से आ गई हूँ आप लोगों के बीच एक नए रेसिपी के साथ। अगर रेसिपी पसंद आता है तो वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और चैनल पर नए होंगे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। तो चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। तो आज हम बनाएँगे सहजन के पतिया से बहुत ही टेस्टी और क्रिस्पी सा पकौड़ा। ये टेस्टी होने के साथ साथ बहुत हेल्दी भी होता है, हमारे सेहत के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। इसके फूल और पत्तियों में बहुत सारा विटामिन और प्रोटीन पाया जाता है, तो इसे आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अभी बरसात का मौसम है तो बहुत हरा भरा पतिया मिल रहा है इस तरीके से। तो इसके हम पतिया को तोड़ लेते हैं, जितना ज़रूरत होगा उतना हम पतिया तोड़ लेंगे। तो इसी तरीके से अपने ज़रूरत के हिसाब से हम पतिया पहले तोड़ लेते हैं।
तो ज़रूरत के हिसाब से हम पतिया तोड़ लिए हैं। देखिए कितना सॉफ्ट और मुलायम पतिया है। तो इसे हम साइड में रख देती हूँ और यहाँ पर एक बाउल लिए हैं, इसी बाउल में हम पानी लिए हैं। तो पतिया को डालकर अच्छे से धो लेंगे, जितना इस पर धूल वगैरह होगा वो निकल जाएगा। तो हम इसी तरीके से धोकर एक प्लेट में निकाल लेंगे। तो देखिए निकाल लिए।
तो इसे हम एक बॉल में डाल दिए हैं ताकि मिक्स करने में आसानी होगी। और यहाँ पर दो मीडियम साइज़ के प्याज को हमने लंबे स्लाइस में कट कर लिए हैं, तो इसे भी डाल देती हूँ। और दो से तीन हरी मिर्च को हम बारीक काट कर डाल रहे हैं। आप हरी मिर्च के मात्रा कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और यहाँ पर हम आधा चम्मच जीरा पाउडर डाल रहे हैं और आधा चम्मच लाल मिर्च का पाउडर डाल रहे हैं, थोड़ा सा हल्दी पाउडर डाल रहे हैं और आधा चम्मच हम जीरा डाल रहे हैं और एक चम्मच नमक डाल रहे हैं और थोड़ा सा हम काली मिर्च को दरदरा कूट कर डाल रहे हैं। और इसमें हम चार चम्मच बेसन डालेंगे बाइंडिंग के लिए। तो हम चार चम्मच बेसन डाल दिए हैं और पकौड़ा को क्रिस्पी बनाने के लिए इसमें हम दो चम्मच चावल के आटा डालेंगे। इससे हमारा पकौड़ा बहुत ही क्रिस्पी बन करके तैयार होगा। तो सब कुछ डालने के बाद इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो चम्मच को हम हटा देंगे और हाथों से अच्छे से मिक्स करेंगे। इसमें हम बिल्कुल अभी पानी नहीं डालेंगे क्योंकि पतिया में बहुत सारा मॉइस्चर होता है, इसी से मिक्स हो जाएगा। और ज़रूरत पड़ेगा तो थोड़ा बहुत हम पानी के छींटा दे देंगे। तो देखिए थोड़ा सूखा लग रहा है, तो इसमें हम थोड़ा सा पानी के छींटा देकर अच्छे से मिक्स कर लेते हैं।
तो देखिए हम अच्छे से मिक्स कर लिए हैं, देख सकते हैं। तो चलते हैं गैस के तरफ़। तो यहाँ पर तेल हमारा अच्छा गर्म हो चुका है। तो एक एक पकौड़ा को हम तेल में डालेंगे, जितना कढ़ाई में आएगा उतना हम एक साथ डाल देंगे। और गैस के फ्लेम को हम मीडियम रखेंगे, तभी हमारा पकौड़ा क्रिस्पी और करारा सा बन पाएगा। तो देखिए जितना कढ़ाई में आया है उतना हम एक साथ डाल दिए हैं। अभी इसको हम नहीं पलटेंगे, थोड़ा देर बाद पलटेंगे। तो थोड़ा देर बाद देखिए हमारा पकौड़ा एक तरफ़ से हो चुका है तो इसे हम दूसरी तरफ़ पलट देते हैं। तो एक एक करके हम सारा पकौड़ा को इसी तरीके से पलट देंगे। तो देखिए हम सारा पकौड़ा पलट दिए हैं। अब इसको हम चार से पाँच मिनट में अच्छे से फ्राई कर लेंगे गोल्डन ब्राउन आने तक और गैस के फ्लेम को हम मीडियम ही रखेंगे। तो चार से पाँच मिनट हो गया है और देखिए हमारा पकौड़ा बहुत ही अच्छा फ्राई भी हो गया है, बिल्कुल गोल्डन ब्राउन हो गया है। तो इसे हम तेल से बाहर निकाल लेते हैं और इसी तरीके से बाकी का पकौड़ा हम फ्राई करके तैयार कर लिए हैं, देख सकते हैं। तो लीजिए हमारा सोहजन के पतिया के पकौड़ा बन कर के तैयार हो गया है। देख सकते हैं कितना टेस्टी और करारा सा पकौड़ा बन कर के तैयार हुआ है। तो आप इसे चटनी या चाय के साथ सर्व कर सकते हैं, बहुत ही टेस्टी लगता है। तो अगर आज का मेरा रेसिपी अच्छा लगा तो कमेंट में ज़रूर बताइएगा और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक शेयर कर दीजिएगा। और चैनल पर नए होंगे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। तो मिलती हूँ फिर से एक नए रेसिपी के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।